नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, pharma sansaar में आपका स्वागत है। दोस्तों, army pharmacist recruitment 2021 पिछली वीडियो में मैंने आपको उसके बारे में बताया है कि वैकेंसी निकली है pharmacist के लिए आर्मी में। उसमें जो है काफ़ी इंफॉर्मेशन मैं आपको नहीं दे पाई कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, क्या मिनिमम एज होगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी और आपको लिंक भी प्रोवाइड करूंगी जहां से आप इसको ओपन कर सकते हो और खुद देख सकते हो, क्योंकि मैं पूरी चीज़ें इसमें, क्योंकि 12-13 पेजेस का ये फॉर्म, ये पीडीएफ है, तो उसको आप खुद ही वहां से डाउनलोड करके क्या-क्या आपको जानकारी चाहिए वो मैं आपको लिंक दे दूंगी, आप उसे ओपन करके देख सकते हो। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगी कि army recruitment rally होगी ये, जो कि एलिजिबल कैंडिडेट, कैंडिडेट जो इसके लिए होंगे वो होंगे डिस्ट्रिक्ट शिमला के, सिरमौर के, Solan and Kinnaur in Himachal Pradesh from 15 March से 15 मार्च 2021 से 15 अप्रैल 2021 तक ये रैली होगी। इसको sports rally stadium una में जो है वो किया जाएगा, एचपी के ऊना में, फॉर सेपो d.pharma category के लिए, ठीक है, d.pharma category के लिए है ये। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है बहुत ज़रूरी है, इसमें मैंडेटरी की गई है। And will be open from 1 फरवरी 2021 से ये खुल गई है और 2 मार्च 2021 तक इसका जो है पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, होगा, ठीक है। तो एडमिट कार्ड के थ्रू आपको बुलाया जाएगा और एडमिट कार्ड जब आप ये यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाओगे, जो वहाँ पर अपनी एम ईमेल आईडी रजिस्टर करोगे, उसी ईमेल आईडी पर 6 मार्च 2021 तक आपका जो आपका एडमिट कार्ड होगा वो आपका आ जाएगा। उस एडमिट कार्ड को लेकर आपको पहुंचना है ऊना में, ऊना के sports stadium में। तो candidate should reach the venue on given date and time as mentioned in the admit card पे ही आपका आ जाएगा। दूसरी बात देखते हैं कि ये कौन सी category qualitative recruitment mention क्या है। तो इसमें आपका जो एज होगा वो 19 से 25 के बीच में होगा। ये इसमें कहा गया है कि जो कैंडिडेट है उसका जो जन्म वो 1995 से 2001 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। वही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे, तो वही इसको रजिस्ट्रेशन करवाएं जो 1995 से 2001 के बीच में पैदा हुए हैं। हाइट इसमें मांगी गई है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, लगभग पाँच फुट एक इंच, नहीं सॉरी पाँच फुट दो तीन इंच, तीन चार इंच होगा ये। और इसका वेट जो है केजी में होगा, ये कितना मांगा है हाइट और एज के अकॉर्डिंग होगा। इसका चेस्ट जो है 77 सेंटीमीटर रहेगा।
और आपका प्लस टेन प्लस टू आपका इंटरमीडिएट एग्ज़ाम पास होगा, जैसे कि आपका non medical, medical, non medical. D pharm में आपके 55% मार्क्स आपका ज़रूरी है और आप रजिस्टर होने चाहिए स्टेट फार्मेसी काउंसिल में, ठीक है। तो <clears throat> बी फार्म में आपका 50% मार्क्स बी फार्म वाले भी, क्योंकि इसमें फर्स्ट जो है डी फार्म को तवज्जो दी गई है, लेकिन बी फार्म वाले भी इसको भर सकते हैं 50% मार्क्स। और state pharmacy council, pharmacy council of India will also be eligible, ठीक है। अगर आप फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में भी रजिस्टर्ड हो वो भी चलेंगे और स्टेट फार्मेसी काउंसिल में आप रजिस्टर होने ही चाहिए। इसमें physical standard, special physical standards कुछ रखे गए हैं, जैसे इंडियन गोरखास के लिए 157 सेंटीमीटर हाइट रखी गई है और ट्राइबल और रिकॉग्नाइज्ड ट्राइबल्स एरिया जैसे सभी कैटेगरी के लिए 162 सेंटीमीटर हाइट रखी गई है। इसका चेस्ट जो है इंडियन गोरखास के लिए 77 प्लस 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ और आपका ट्राइबल्स के लिए 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ, वही सेम 77 सेंटीमीटर। तो ये कुछ नोटिफिकेशन है जो आप में बहुत ज़्यादा है, इसमें बहुत कुछ बताया गया है। तो आप जो है मैं इसका लिंक आपको दे दूंगी, आप इसको देख लें कि क्या-क्या पूछा है, क्या-क्या आपके क्वेश्चंस हैं, इसके सभी जवाब आपको मिल जाएंगे इसमें। और इसके लिए website W W W dot join Indian army dot N I C dot in, ठीक है। तो इस पर जा कर के आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो thank you so much for watching, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। Thank you.